अमृतसरी पनीर भुर्जी तो सबने खाई होगी, लेकिन घर में जब बनाते हो तो वो टेस्ट नहीं आता। इसलिए नहीं आता क्योंकि आज से पहले आपको वो मसाला ही नहीं पता जो paneer bhurji में बनाया जाता है। paneer bhurji में जो सीक्रेट मसाला ऐड करते हैं उसकी रेसिपी आज पहली बार मैं अपने चैनल पे शेयर करने वाली हूँ, जिसे जब आप बना लोगे, उससे जब आप अमृतसरी पनीर भुर्जी बनाओगे तो चाहे आप ये paneer bhurji घर में बना के खा लो, चाहे अमृतसर में जाके खा लो, सेम टेस्ट आने वाला है, गारंटेड। तो चलिए बनाते हैं उस सीक्रेट मसाले को और उसके साथ paneer bhurji को। तो सबसे जो पहला स्टेप है वो है बेसन सेकना। उसके लिए गैस के ऊपर मैंने एक लोहे का पैन रख दिया, उसमें चार टेबलस्पून मैंने बेसन डाल दिए हैं। अब बेसन को ना सिर्फ रंग चेंज होने तक हम भून लेंगे। आज से पहले आपने जितनी बार भी अमृतसरी पनीर भुर्जी की रेसिपीज़ देखी होंगी, शायद ये स्टेप आपने नहीं देखा होगा। ये बिल्कुल अलग तरीका है और ऐसे ही बनती है अमृतसरी पनीर भुर्जी। बेसन जो है कलर चेंज हो चुका है, इतना ही हमें सेकना है। अब इसे एक बोल में निकाल लेंगे। बेसन भुनने की सबसे अच्छी पहचान ये है कि आपको एकदम खुशबू आने लग जाएगी कि बेसन भुन के रेडी हो चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे आधा कप दही। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है दही भी इस paneer bhurji का। और दही मिलाने के बाद अब इसमें मसाले डाल देंगे, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, साथ ही में डाल देंगे एक चम्मच भर के धनिया पाउडर का, साथ में मिलाएंगे हल्दी पाउडर आधी चम्मच और इसमें जाएगा एक चम्मच मसाला मिक्स, पाव भाजी मसाला, छोले मसाला, सांभर मसाले को मिक्स करके रख लीजिए और वो एक चम्मच मसाला मिक्स आपको डालना है। और साथ में एक चौथाई चम्मच डाला मैंने Kitchen King Masala और एक चम्मच कसूरी मेथी को थोड़ा सा तवे पे भून लेना है। उसके बाद हाथों के बीच में इस तरह से क्रश करके आपको ऐड करना है। ये देखिए, इसमें मैंने चुटकी भर काली मिर्ची भी क्रश करके ऐड कर दी है और आधा चम्मच मैंने डाला है इसके अंदर नमक। अब दही बेसन मसालों को अच्छे से फेंट लेंगे, मिक्स कर लेंगे, कोई भी गुठली या लंप ना रहे। और इसके अंदर आधा कप मैंने पानी भी मिला दिया है, जिससे कि एक पतला सा घोल बनके तैयार हो जाए। यही वो मसाला है जो सारे दुकानदार लोग डालते हैं अमृतसर की paneer bhurji के अंदर। लेकिन ये जो मसाला हमने बनाया है ये बिल्कुल इनकम्प्लीट है, तो इसे कंप्लीट करने के लिए इस पर लगाएंगे सरसों के तेल का तड़का। दो बड़े चम्मच भर के सरसों का तेल तेज़ धुआं आने तक गर्म कर लीजिए। जब तेल गर्म हो जाएगा तो गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और इसमें मिलाइए एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। चम्मच से अच्छे से मिर्ची को और ऑयल को मिक्स कर लेंगे और ये हम डाल देंगे बेसन के मिक्सचर में। बस अब अच्छे से ऑयल को और बेसन के घोल को मिक्स कर लेंगे और ये हमारा सीक्रेट वाला मसाला बन के रेडी हो चुका है। इसमें अभी मैं एक चीज़ और ऐड करने वाली हूँ, चाट मसाला, वो भी आधी चम्मच। अगर ये ना हो तो आप आमचूर पाउडर ऐड कर सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आने वाला है। तो बस ये घोल हमने बना के तैयार कर लिया है। इस घोल से आप काफ़ी सारी सब्जियां बना सकते हैं, स्पेशली paneer की सब्जियां। अब इसके अंदर डेढ़ टेबल स्पून लेमन जूस भी डाल देंगे। लेमन जूस थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में डलता है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है।
दही जो है हमने बिल्कुल भी खट्टा नहीं लिया, लेकिन उसमें हमने मिलाया लेमन जूस, जिससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। तो देखिए ये मसाला बना के रख लीजिए फ्रिज के अंदर, और ये मसाला आप किसी भी सब्ज़ी के अंदर ऐड करेंगे तो उससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। और दुकानदार लोग ये मसाला बल्क में बना के रख लेते हैं। और ये हमने paneer लिया है जो कि घर का बना paneer है। दूध जब फट जाता है तो उससे मैं इस तरह से paneer बना के रख लेती हूँ। बाज़ार के paneer से ज़्यादा अच्छा टेस्ट घर के paneer में आएगा। और ये हमने तीन टमाटर ले लिए, एकदम देखिए पतले पतले स्लाइसेस में काट लिए। आप चाहे गोल स्लाइसेस में काट लीजिए या लंबे स्लाइसेस में। ये हमने अनियंस भी इस तरह से जो पटैटो स्लाइसर आता है उससे मैंने स्लाइस कर ली, एकदम पतले पतले अनियन के लच्छे बना लिए। और साथ में डेढ़ बड़े चम्मच हमने अदरक एकदम बारीक बारीक फाइनली चॉप किया है। कद्दूकस से आपको ग्रेट नहीं करना। अब एक भारी पैंदे के बर्तन में एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, साथ में डाल देंगे तीन बड़े चम्मच मक्खन। मक्खन से पहले मैंने ऑयल इसलिए डाला है जिससे कि मक्खन जले ना। अब मक्खन को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। ये पूरी रेसिपी मक्खन में बनती है और उसी से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। मक्खन के साथ इसमें मैंने सारी अदरक डाल दी है, साथ ही में जो प्याज के हमने लच्छे बना के रखे थे वो डाल दिए हैं। प्याज और अदरक को ना अच्छे से भून लेंगे जिससे कि अदरक का जो कच्चापन है वो निकल जाए। अब प्याज जो है इसके अंदर आपको ब्राउन नहीं करना होता है, बस प्याज को ऐसे ही हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक सेकना होता है। अब जो टमाटर हमने काट के रखे थे बस वो भी ऐड कर देंगे और टमाटर को भी सिमिलर प्रोसेस से हम सेक लेंगे। तो टमाटर जो हैं जब तक थोड़े से मुशी ना हो जाए तब तक आपको इन्हें फ्राई करना है। थोड़ा नमक भी ऐड कर देंगे और नमक जैसा कि मैंने बताया कि अगर आपने बटर नमक वाला अमूल बटर ऐड किया है उसमें नमक तेज़ होता है, इसलिए नमक बिल्कुल अवॉइड करना, बिल्कुल भी ऐड मत करना। अब टमाटर जो है मुशी होने लग गए हैं, थोड़ा सा स्पैचुला से देखिए इस तरह से कट कर लेंगे प्याज और टमाटरों को। अब इसके अंदर मैंने चार हरी मिर्चें काट के डाल दी हैं। अगर आप स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो हरी मिर्चें और डाल सकते हैं। और साथ में एक चौथाई कप मैंने धनिया बारीक काट के ऐड कर दिया। साथ में जो मसाला बनाया था बेसन का वो ऐड कर देंगे इसी स्टेज पे। और अब आपको इस मसाले को कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाना है। मसाले को पहले हम अच्छे से पका लेंगे। देखिए ऑयल सेपरेट होना शुरू हो चुका है। अब इस मसाले के अंदर थोड़ा सा पानी उसी बोल में ऐड करके मैंने ऐड कर दिया। आधा कप के आसपास गर्म पानी ऐड किया है। अब अच्छे से मसाले को एकदम ऑयल सेपरेट होने तक आपको पकाना है। तो देखिए ऑयल आपको दिख रहा है, सारा का सारा ऑयल अच्छे से जब सेपरेट हो जाए उसके बाद इसके अंदर हम paneer ऐड करने वाले हैं। तो मैंने तीन कप भर के जो paneer है वो ऐड किया है। और जो paneer मैंने ऐड किया है ये घर का बना paneer है। जो मलाई से जब मैं घी निकाल लेती हूँ तो उसके बाद जो दूध बच जाता है उसी से मैंने paneer बना के इसमें ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स करेंगे कंटिन्यूसली चलाते हुए, कम से कम पाँच से छः मिनट आपको कंटिन्यूसली चलाते हुए इस paneer को मसाले के साथ सेकना है। और ज़रूरत पड़ेगी तो इसमें थोड़ा सा हम पानी भी ऐड करेंगे। अब मैं इसके अंदर एक कप दूध ऐड कर रही हूँ। दूध से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, स्मूथनेस आती है, paneer को बहुत ही अच्छा टेक्सचर मिलता है।
तो इसलिए हमने पानी की जगह दूध का इस्तेमाल कर लिया है। अब बस आपको इसको कंटिन्यूसली चलाते हुए सेकना है। सात आठ मिनट अच्छे से पकाने के बाद धनिया डाल देंगे, बटर डाल देंगे और थोड़ा सा कद्दूकस कर देंगे paneer. चाहे तो आप थोड़ा सा कद्दूकस चीज़ भी कर सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और ये हमारी जो paneer bhurji है वो बनके रेडी है अमृतसरी स्टाइल में। और इसमें मैं आपको एक और दो सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स बताती हूँ जिसे ऐड करने से जो फ्लेवर्स हैं और इन्हेंस हो जाते हैं। वो है कच्चा टमाटर काट के ऐड कर दीजिए और साथ ही में इसके अंदर कच्चा प्याज जो है काट के ऐड कर देंगे और बस उसे मिक्स करके तुरंत गर्मा गर्म सर्व करेंगे ब्रेड के साथ या फिर कुलचे के साथ। बस धनिए से गार्निश करेंगे। और पनीर अमृतसरी भुर्जी इतनी आसान है बनाने में और इतनी जल्दी बनके तैयार हो जाती है और टेस्ट तो क्या कहना, लाजवाब। आप बनाकर देखिए, आप खुद इसके फ़ैन हो जाएंगे। और मैं इसको कुलचे के साथ सर्व करने वाली हूँ। ये होल व्हीट कुलचा है, आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं, जिन्हें आप पहले बटर में अच्छे से सेक लीजिए। ट्रेडिशनली तो इसे ब्रेड के साथ सर्व किया जाता है, कच्चे प्याज, टमाटर। और ये देखिए भुर्जी हम सर्व करने जा रहे हैं बटर के साथ। साथ ही में मैंने कुलचे सर्व कर दिए हैं। थोड़ी सी हरी चटनी, मीठी चटनी इसमें सर्व की जाती है। नींबू, हरी मिर्च, अदरक के लच्छों के साथ और सफ़ेद ब्रेड के साथ इस तरह से इसको सर्व किया जाता है। अमृतसर में ये बहुत ही मशहूर है। गली गली में आपको ये अमृतसरी पनीर भुर्जी ब्रेड के साथ मिल जाएगी, जो कि बहुत ही एक्सट्रीमली पॉपुलर है। इसे बनाने की आज मैंने आपको बिल्कुल ऑथेंटिक वाली रेसिपी बताई है, जिससे घर बैठे अमृतसर वाला टेस्ट आपको आने वाला है। आप भारत के किसी भी कोने में बैठ के इसे घर में ट्राई करके देखना, अमृतसर जाके फिर अमृतसरी भुर्जी खा के देखना, दोनों में आपको ज़रा भी फ़र्क महसूस नहीं होगा। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और चैनल के सपोर्ट के लिए, मेरे मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन क्लिक करके, जिससे कि आप मेरी रेसिपी ज़्यादा से ज़्यादा देख सकें और कमेंट करके अपने सजेशन शेयर करते रहिए।